नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे बड़े बुज़ुर्गों द्वारा बताए गए स्वास्थ्य के कुछ नियमों के बारे में। स्वस्थ रहना कौन नहीं चाहता, लेकिन स्वस्थ रहने के लिए सेहत के प्रति काफ़ी सतर्क और जागरूक रहने की आवश्यकता होती है। कुछ मामलों में हमें अनुशासित रहने की आवश्यकता भी होती है। इसके लिए ज़रूरी है कि बेहतर स्वास्थ्य के लिए कुछ नियम नियम बनाए जाएँ जो हमारी मदद कर सकते हैं स्वस्थ रहने में। तो आइए बात करते हैं बड़े बुज़ुर्गों द्वारा बताए गए इन्हीं स्वास्थ्य नियमों के बारे में। नंबर एक एक कटोरी फल या सलाद खाने से प्रतिदिन अच्छा रहता है और ज़रूरी है कि आप प्रतिदिन एक कटोरी फल या सलाद खाने की आदत ज़रूर डालें। इनमें मौजूद पोषक तत्व आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखने में सहायक होंगे और बीमारी से लड़ने में आपकी मदद करेंगे। इससे आपका इम्यूनिटी पावर भी मजबूत होगा। कोशिश करें कि फल को सामान्य तापमान पर रखकर ही खाएं। नंबर दो, सुबह अधिक समय तक खाली पेट रहने से स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक होता है और मोटापे के अलावा पेट के अन्य रोगों को भी के लिए भी जिम्मेदार होता है। जबकि सुबह का नाश्ता अनिवार्य तौर पर करने से आप स्वस्थ और ऊर्जावान महसूस करते हैं। ऐसे में किसी कारण से दोपहर का खाना ना खा पाएँ, खाने पर भी शरीर में आवश्यक ऊर्जा बनी रहती है। नंबर तीन, हमेशा सुबह के नाश्ते से पहले ब्रश ज़रूर करें। बगैर ब्रश के कुछ भी खाने का परहेज करें। नाश्ते से पहले ब्रश करने से दांतों पर फ्लोराइड की कोटिंग जम जाए, जो ब्रश करने, जो दांतों को सुरक्षित रखती है। खाने से पहले ब्रश करने से खाने में मौजूद तत्व दांतों पर जमे प्लाक के साथ रासायनिक क्रिया करके अम्ल का निर्माण करते हैं, जो दांत की बाहरी परत को कमज़ोर बना देते हैं। नंबर चार, प्रतिदिन जूस पीने की आदत डालें। प्रतिदिन खाने के साथ ऑरेंज जूस पीने से शरीर के पोषक में पोषक तत्व बेहतर तरीके से ग्रहण कर पाता है। इसके अलावा आप अपना कोई पसंदीदा जूस भी पी सकते हैं और बगैर शक्कर के जूस पीना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है। नंबर पाँच, प्रतिदिन आप अच्छी डाइट के लिए कोशिश करें कि सप्ताह या महीने में कम से कम एक दिन उपवास ज़रूर रखें। एक शोध कार्य के अनुसार दिन में खाने के लिए खाने से खाना नहीं खाने से मेटाबॉलिज्म रेट बढ़ जाता है। इसके अलावा इससे बीमारियां, ख़ास तौर पर दिल की बीमारी का खतरा चालीस प्रतिशत कम हो जाता है। नंबर छः, जब भी आप असहज हों, गहरी सांस लेते रहें। इससे दिमाग में ऑक्सीजन अधिक मात्रा में पहुंचती है और आप ताजगी के साथ साथ तनाव मुक्त महसूस करते हैं, जबकि छोटी छोटी सांस लेने से हार्ट पर हार्ट रेट और तनाव बढ़ता है। नंबर सात, प्रतिदिन एक फल खाने का नियम बना लें। इससे आप स्वस्थ रहने के साथ ही ऊर्जावान महसूस करेंगे। एक शोध के अनुसार रोज़ एक फल खाने से कैंसर का खतरा बीस फीसदी तक कम हो जाता है। नंबर आठ, खाने में अतिरिक्त नमक खाने की से परहेज करें। खाना खाते पकाते समय नमक की जो मात्रा उसमें डाली जाए, उसके अलावा ऊपर से नमक ना डालें। इसके अलावा कुछ हर्ब्स का प्रयोग भी कर सकते हैं। नंबर नौ, सफ़ेद ब्रेड की और चावल की जगह ब्राउन राइस या ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल करें और मैदे के बजाय आटे से बनी चीज़ों का प्रयोग करना फ़ायदेमंद होता है।
इस बात का ध्यान रखें। नंबर दस, अगर सिर दर्द होने पर आप दवा ले रहे हैं तो उसे कॉफ़ी के साथ लें। एक अध्ययन के अनुसार पेन किलर दवा को पानी की जगह कॉफ़ी के साथ लेने से दर्द जल्दी दूर होता है, क्योंकि कैफीन दर्द को जल्दी और अधिक समय के लिए दूर रखता है। कैफीन दवा को तेज़ी से पूरे शरीर में फैलाता है। दिन में या सप्ताह में एक या दो बार व्यायाम करने का नियम ज़रूर बनाएँ। व्यायाम स्वस्थ रखने में की चाबी है। इससे आप चुस्त दुरुस्त रहेंगे और रक्त और का संचार सुचारू रूप से होकर आपकी भरपूर ऊर्जा आपको भरपूर ऊर्जा मिलेगी। नंबर बारह, समय समय पर पानी पीते रहें। समय समय पर आप पानी पीने की आदत डालें। चाहें तो रिमाइंडर लगा लें जो आपको पानी पीने की याद दिलाता रहे। पानी पीते रहने से आपकी आधी समस्याएँ दूर हो जाती हैं। इससे आपकी आधी समस्याएँ दूर हो जाती हैं। इससे शरीर का तापमान भी नियंत्रित रहता है। तो ये थे बड़े बुजुर्गों द्वारा बताई गई कुछ स्वास्थ्य को लेकर उनके द्वारा बनाए गए कुछ नियम जिससे आप अपनाकर स्वस्थ रह सकते हैं। आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा बताए गए ये स्वास्थ्य के नियम अच्छे लगे होंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।